साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. लखीमपुर खीरी कांड को देखते हुए पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि जब से मेरी राजनीतिक समझ विकसित हुई तब से मैंने इतना जातिवादी सीएम नहीं देखा। National Janmat कोई बात यूं ही नहीं कहता। क्या यह सामान्य बात है कि किसी प्रदेश में जिस पार्टी की सरकार हो उसी पार्टी का दूसरी बार विधायक एक ठाकुर वकील से सरेआम पिट जाता है, कुर्ता घसीट करके जमीन पर पटक दिया जाता है, एक पुलिसकर्मी कॉलर पकड़ करके अभद्रता करता है। इसके बावजूद सत्ता पक्ष के विधायक को अपनी ही मारपीट की एफआईआर दर्ज करवाने के लिए जद्दोजहद करनी पड़ती है। बीजेपी के विधायक 35 अन्य विधायकों के साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलते हैं। इसके बाद किसी तरीके से घटनाक्रम के 6 दिन बीतने के बाद एफआईआर दर्ज होती है, लेकिन कमजोर धाराओं में 7 दिन बीतने के बावजूद विधायक को और बीजेपी के व्यापार प्रकोष्ठ के संयोजक राजू अग्रवाल को पीटने वालों की गिरफ्तारी नहीं होती, क्योंकि उसमें चार के चारों नामजद सीएम के सजाती यानी कि ठाकुर बिरादरी से आते हैं। किसी समय बीजेपी को ब्राह्मण बनियों की पार्टी कहा जाता था, लेकिन योगी जी के राज में हालात ये हैं कि न सिर्फ बीजेपी व्यापार प्रकोष्ठ के जिला संयोजक बल्कि तमाम व्यापारिक संगठनों के पदाधिकारी राजू अग्रवाल लुटने पिटने के बावजूद अपनी एफआईआर दर्ज नहीं करवा पाए। अगर ये घनघोर ठाकुरवाद नहीं है तो सीएम योगी आदित्यनाथ जी बताएं, 9 अक्टूबर को यह घटना होती है जिसका वीडियो सामने आता है और अब तो राजू अग्रवाल को पीटने का भी वीडियो सामने आया है। राजू अग्रवाल पर्चा खरीद करके निकल रहे हैं, पीछे से पुष्पा सिंह कॉलर पकड़ करके घसीटती हैं, बुरी तरीके से मारना पीटना शुरू कर देती हैं। उसी वीडियो में साफ-साफ दिख रहा है कि अवधेश सिंह अपने कुछ साथियों के साथ राजू अग्रवाल को लात जूतों से बुरी तरीके से पीटते हैं। इसके कुछ देर बाद विधायक भी मौके पर पहुंचते हैं, लेकिन जाति के मद में चूर अवधेश सिंह सीधे सीधे एक मौजूदा विधायक को थप्पड़ जड़ देता है, वो भी पुलिस के सामने। ये पूरा घटनाक्रम पुलिस के सामने ही हो रहा है, लेकिन पुलिस मूक दर्शक बनी है। मानो योगी जी की पुलिस उनके एक सजाती वकील के सामने नतमस्तक हो गई हो।
सब कुछ वीडियो में क्लियर दिखाई दे रहा है। इसके बावजूद सख्त मुख्यमंत्री की सख्ती अभी तक नजर नहीं आई। क्या यह सामान्य घटना है? उत्तर प्रदेश की राजनीति के हिसाब से एक विधायक को अपने खिलाफ हुई मारपीट के लिए 35 विधायकों का समर्थन जुटा करके मुख्यमंत्री से मिलना पड़ता है। इसके बावजूद मुख्यमंत्री अपने सजाती को अभी तक गिरफ्तार नहीं करवा पाए। दलाल मीडिया लिखता है सख्त एक्शन। कौन सा सख्त एक्शन? विधायक को सरेआम पीटने वाला एक वकील रंगबाजी के साथ घूम रहा है। जाति संगठन में जाकर के विधायक और उनके समर्थकों को चिढ़ाने के लिए नारे लगवा रहा है, देखो देखो शेर आया। इसके बावजूद सीएम और उनकी सख्त पुलिस की सख्ती नदारद नजर आती है, क्योंकि आरोपी उनके सजाती जो ठहरे। गोदी मीडिया इस घटनाक्रम में बताने की कोशिश कर रही है कि बीजेपी और सीएम की तरफ से सख्त एक्शन हो गया। तो एक्शन क्या हो गया? इतनी भद्द पिटवाने के बाद अवधेश सिंह, उनकी पत्नी पुष्पा सिंह, बीजेपी जिला उपाध्यक्ष अनिल यादव और बीजेपी नेता ज्योति शुक्ला को पार्टी से निकाल दिया गया है। और बेहद कमजोर धाराओं में छह दिन बाद अवधेश सिंह, पुष्पा सिंह, संग्राम सिंह, नीरज सिंह समेत 40 से 45 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई है, लेकिन गिरफ्तार करने की हैसियत और हिम्मत पुलिस अभी तक नहीं जुटा पाई। क्या 35 विधायकों के सीएम से मिलने से पहले उनको पता नहीं था कि उनके सजाती एक वकील किस तरीके से उनके विधायक को सरेआम पीट चुका है? विधायकों के मिलने के बाद सख्त एक्शन क्या हुआ? महज एफआईआर ही तो दर्ज हुई है, वो भी इतनी सामान्य धाराओं में कि इन चारों को आसानी से जमानत मिलने में कोई दिक्कत ना हो। कुल मिलाकर के पूरे देश में आज भी बीजेपी और आरएसएस में भले ही ब्राह्मण बनिया वर्चस्व हावी हो, लेकिन उत्तर प्रदेश में स्थितियाँ काफी हद तक परिवर्तित हो गई हैं। जो जलवा किसी समय उत्तर प्रदेश के संघ और बीजेपी में ब्राह्मण और बनिया पदाधिकारी का होता था, उससे कई गुना ज्यादा जलवा इस समय सीएम के सजाती पदाधिकारी का है, चाहे वो सरकार में हो, संगठन में हो या आरएसएस का पदाधिकारी। मेरी बात पर यकीन मत करिएगा, आरएसएस में बीजेपी और सरकार में जो आपके करीबी हों उनसे पूछ करके देखिए, समझ में आ जाएगा कि सामान्य सी घटनाओं में जाति धर्म देख करके सख्त होने वाले मुख्यमंत्री और उनकी पुलिस इस मामले में नरम और मुलायम क्यों पड़ गई है। साथ ही ये घटना विधायक योगेश वर्मा जैसे पिछड़े नेताओं के लिए भी एक सबक है, जो किसान को कुचलने के मामले में अजय मिश्र टेनी और उनके बेटे के साथ सामान्य तौर पर नहीं बल्कि खुलकर खड़े थे, जबकि खुद उनके ऊपर बात आई तो साथ खड़ा होना तो छोड़िए, उनका बयान तक नहीं आया। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।